Hello friends, welcome to my YouTube channel A K FutuRE stuDy PoinT। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है chemistry के सेकेंड चैप्टर, जिसका नाम है तनुघोल या जिसको हम विलयन या सॉल्यूशन के नाम से जानते हैं, का 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जो हमारा सेकेंड चैप्टर है chemistry का, ये जो है ये हमारा term 1 में ऑब्जेक्टिव टाइप से पूछा जाने वाला चैप्टर है, जो कि JAC board में ये जो है चैप्टर वो ऑब्जेक्टिव term में पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसीलिए इस चैप्टर का मैं इस वीडियो में आज 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर में आपको एक बात है कि इस चैप्टर में जो भी ऑब्जेक्टिव रहेगा उसमें 50% आपको क्या रहेगा, आपको उसमें न्यूमेरिकल रहेगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले चैप्टर का रिवाइज करना जरूरी है। अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा, अगर आपने कहीं पढ़ा होगा चैप्टर कोचिंग या कहीं भी, तो आपको एक बार चैप्टर रिवाइज करना जरूरी है, तभी आपको इसके न्यूमेरिकल, ज़्यादातर न्यूमेरिकल समझ में आएंगे और इसमें अधिकतर न्यूमेरिकल में फार्मूला का यूज होगा, तो वो आपको याद कर लेना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है। अनुसंख्य गुणधर्म कितने होते हैं? चार होते हैं। एक होता है, फर्स्ट में होता है वाष्प दाब का अवनमन, यानी वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन। सेकेंड होता है क्वथनांक का उन्नयन, थर्ड होता है हिमांक का अवनमन और फोर्थ में होता है परासरण एवं प्रसरणी दाब। तो इसमें करा है कि इनमें से कौन है जो कि अनुसंख्य गुणधर्म का गुण नहीं है। तो परासरण दाब ये जो है हमारा है। सेकेंड में क्या है, क्वथनांक का उन्नयन ये भी है, हिमांक का अवनमन ये भी है, लेकिन जो हमारा ना वाष्प दाब ये नहीं है। हमारा वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन है, लेकिन वाष्प दाब नहीं है। तो इनमें से कौन गुणधर्म हमारे पास नहीं हो गया? इस चैप्टर, इस क्वेश्चन का आंसर वो हमारा जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। जो हमारा है ये नहीं है ऑप्शन। इसके जगह पर क्या होता है ना, ये होता है वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन, ये होता है इसका गुण। और ये तीनों गुण तो ऑलरेडी होता ही होता है, और चार ही गुण होता है। वाष्प दाब की जगह दिया होता है वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन, तो हमारा चारों जो होता है ना वो क्या होता है, अनुसंग गुणधर्म का गुण होता। और यही चारों है, इसी पर इन चारों का अलग अलग फार्मूला होता है और इसी फार्मूला पर आपको अधिक इसमें न्यूमेरिकल मिलेंगे। सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या रहा है? सेकेंड नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक घोल जिसमें 6 ग्राम यूरिया और 90 ग्राम जल में उपस्थित है, उसका वाष्प दो जवनमन, जवनमन मतलब होता है अवनमन, निम्नलिखित में से किसके बराबर है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है। फर्स्ट में 0.02, सेकंड में 0.04, थर्ड में zero point zero, zero point six zero और फोर्थ में 0.03। अब बोला ना कि एक घोल, अब आपको पता होगा कि मान लीजिए 100 ग्राम है किसी चीज़ का विलयन और उसमें अगर हम 10 ग्राम कोई भी चीज़ घुला रहे हैं तो जिसकी मात्रा कम होता है वो क्या बन जाता है, वो बन जाता है हमारे पास विलेय बन जाता है। क्या बन जाता है? विलेय। और जिसकी मात्रा अधिक होती है वो कि क्या बन जाता है, वो बन जाता है हमारा विलायक बन जाता है।
तो यहाँ क्वेश्चन करा ना कि जो सिक्स ग्राम यूरिया है और नब्बे ग्राम जल में घुला हुआ है, तो विलेय हमारा कौन बन गया, सिक्स ग्राम यूरिया और नब्बे ग्राम जल वो क्या बन गया, विलायक है, बिल, विलायक बन गया, विलयन, वो दोनों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, विलयन बन जाएगा। तो यहाँ पर बोला ना कि वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन इसको हमें ज्ञात करना है, तो हम यहाँ पर इसका सोल्यूशन नहीं करेंगे, आपको इसमें फार्मूला बता दे रहे हैं। आपेक्षिक अवनमन का फार्मूला होता है P I minus P one बटे क्या होता है हमारा, नीचे होता है पी आई बराबर में होता है एक्स। अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो यहाँ उसको जाकर आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी ये फार्मूला सोल्व होगा। और वैसे मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ, जब इसका सोल्यूशन करोगे तीनों के पी आई और पी वन और का मान देकर आप सोल्यूशन करोगे तो इसका हमारा आंसर आ जाएगा, इसका जीरो पॉइंट जीरो फोर आएगा, वही हमारा इसका आंसर होगा। तो आपको इस फार्मूला पर जाकर उसको सोल्व करना है। और मैं कह रहा हूँ ना कि जो सेकेंड चैप्टर है ना उसको आपको सबसे पहले रिवाइज करना पड़ेगा। इसमें आपको पचास परसेंट क्या आएंगे, आपको इसी तरह से न्यूमेरिकल आएंगे। तो न्यूमेरिकल यहाँ सोल्व नहीं करूँगा मैं, क्योंकि न्यूमेरिकल सोल्व करने से बहुत बड़ा होगा और न्यूमेरिकल में कुछ करना नहीं होता है, सिर्फ आपको जो भिन्न का जोड़ घटाना है वही उसको हमें पूरा करना पड़ता है। सिर्फ जो फार्मूला है उस पर आपको संख्या को पुट कर दो और फिर उसको सोल्यूशन कर दो और कुछ नहीं होता। तो मैं आपको बता दिया फार्मूला, इसी से आपको सोल्यूशन कर लेना है। तो हमारा आंसर बी आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर, इसको आप जब सोल्यूशन करोगे तो। थर्ड नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि जो कुहासा है, कुहासा कोलाइडी विलयन में क्या करता है। ऑप्शन नंबर ए में द्रव कण गैस में परिक्षिप्त रहते हैं, बी में गैसीय कण द्रव में परिक्षिप्त रहते हैं, और थर्ड में ठोस कण द्रव में परिक्षिप्त रहते हैं, फोर्थ में ठोस कण गैस में परिक्षिप्त रहते हैं। यानी कि जो कुहासा होता है ना, जिसको क्या कहते हैं, फॉग के नाम से जानते हैं, जो वो कोलाइडी विलयन में क्या रहता है, यानी कि कुहासा जो होता है वो कोलाइडी विलयन में क्या रहता है, तो वो हमारा रहता है द्रव कण गैस में परिक्षिप्त रहते हैं। कुहासा में क्या होता है, वो क्या होता है, पानी की बूंद जो होता है वही हमारा, उसी को हम कुहासा कहते हैं। तो ये हमारा क्या होता है, गैस कण जो द्रव कण है वो गैस में परिक्षिप्त रहते हैं, यानी कि जो द्रव कण होते हैं ना वो गैस के रूप में छोटे छोटे होते हैं और वो क्या कहते हैं वायुमंडल में उड़ते रहते हैं, तो उसी को हम कहते हैं कि जो कुहासा है ये फॉग है। तो ये हमारा कुहासा कोलाइडी विलयन में द्रव गैस कण में परिक्षिप्त यानी कि उसके रूप में बदले होते हैं। परिक्षिप्त मतलब होता है परिवर्तित रहना उसी के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा आदर्श घोल का निर्माण नहीं करता। जो आदर्श घोल है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है आदर्श घोल, एक होता है अनादर्श घोल। इसमें आपको अगर आप सब्जेक्टिव एग्जाम होता है ना तो इसमें अंतर पूछा जाता है, आदर्श घोल और अनादर्श घोल में अंतर लिखें। तो ये भी हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था, लेकिन अब तो ये ऑब्जेक्टिव हो गया तो हमको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर देखना है। तो निम्नलिखित में कौन जो है आदर्श घोल का निर्माण नहीं करता है। फर्स्ट में सी सिक्स एक्स सिक्स और C C L four, second में सी सिक्स एच फाइव और C six H five C H three, third में C six H five V R और C two H five L.
और फोर्थ में C C H three, C H three का whole twice C O plus C C L four, यानी कि इनमें से कौन है ना जो आदर्श घोल का निर्माण नहीं करता है, तो वो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सी एच थ्री का होल ट्वाइस सी ओ और सी सी एल फोर, ये दोनों मिलकर आदर्श घोल का निर्माण नहीं करते हैं। बाकी जो होते हैं तीन ना, ये तीनों मिलकर आदर्श घोल का निर्माण करते हैं। तो आपको ऑप्शन में ये भी पूछा जाएगा कि इनमें से कौन होते हैं जो आदर्श घोल का निर्माण करते हैं, और चौथा ऑप्शन पर होता है इनमें से सभी। तो हमारा आंसर कौन होता है, इनमें से सभी होता है। आपको याद करना है, ये भी आदर्श घोल का निर्माण करता है, इस भी करता है, तीन भी, ये भी करता है, तीन भी। लेकिन जो चार है ना, जो सी एच थ्री का होल ट्वाइस सी ओ और सी सी एल फोर, ये हमारा आदर्श घोल का निर्माण नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर। पाँच नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन अर्धपारगम्य झिल्ली से निकल पाते हैं पर विलायक के अणु, विलेय के अणु, जटिल आयन, सरल आयन। यानी कि अर्धपारगम्य झिल्ली क्या है, वो हमारा जो है एक ऐसा झिल्ली है जो अपने से कुछ गिने चुने पदार्थों को क्या होता है, आर पार होने देता है। तो वही कह रहा है कि जो ऑप्शन है चार है, उनमें से कौन है जो अर्धपारगम्य झिल्ली को यानी कि पार कर पाते हैं। तो इसमें से चार ऑप्शन है, तो जो है हमारा ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पाँच का ऑप्शन नंबर ए, जो अर्धपारगम्य झिल्ली को पार कर पाते हैं वो क्या होता है, विलायक के अणु। विलेय के अणु, जटिल आयन और सरल आयन, ये तीनों पार नहीं कर पाते हैं अर्धपारगम्य झिल्ली को। लेकिन जो विलायक के अणु है ना, वो हमारा क्या पार करते हैं, अर्धपारगम्य झिल्ली को पार कर देते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि दो सौ चौंतीस पॉइंट यानी कि दो सौ चौंतीस पॉइंट दो ग्राम चीनी घोल में चौंतीस पॉइंट टू ग्राम चीनी है, घोल की मोलल सांद्रता क्या होगा। ये भी न्यूमेरिकल आ गया, मैंने बताया था आपको फिफ्टी परसेंट न्यूमेरिकल जरूर आएगा। अब हमने बताया कि जिसकी मात्रा कम होती है वो क्या बन जाता है, विलेय। तो यहाँ पर हम देखेंगे विलेय बराबर कितना हो गया, चौंतीस पॉइंट टू ग्राम। और ये जो है ना दो सौ चौंतीस पॉइंट टू ग्राम ये चीनी के घोल है, यानी कि बिलियन है। और बिलियन में से हम विलायक की मात्रा निकालने के लिए क्या करते हैं, तो विलयन में से विलेय को घटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो सौ ग्राम, दो सौ चौंतीस, चौंतीस पॉइंट टू ग्राम हट जाएगा तो बचेगा कितना, दो सौ ग्राम। तो यहाँ पर हमारे पास विलेय आ गया चौंतीस पॉइंट टू ग्राम और जो विलायक है वो कितना आया, दो सौ ग्राम। अब बोल रहा है मोलरता, तो मैं इसमें सोल्यूशन नहीं करूँगा, सोल्यूशन आपको बहुत बड़ा हो जाएगा, पाँच दस मिनट चल जाएगा। तो मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ, इसमें आपको सोल्यूशन कर लेना है। तो मोललता, मोललता का फॉर्मूला होता है प्रति केजी यानी प्रति केजी बिलियन में विलेय की मोलों की संख्या। तो इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास मोललता बराबर होता है विलेय की मोल संख्या, ऊपर में होता है विलेय की मोल संख्या। आपको मोल संख्या निकालने के लिए फॉर्मूला पता होना चाहिए। विलेय की मोल संख्या बटे क्या होता है, विलायक की मात्रा केजी में। तो विलेय की मोल संख्या क्या था, चीनी है। तो चीनी का फॉर्मूला लिखेंगे क्या होता है, C six H twelve O six. और इसकी मोल संख्या कैसे निकालेंगे, तो चीनी के या सी सिक्स है तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, यानी परमाणु संख्या छः है तो बारह होता है, यही ना होता है, दुगना होता है हमेशा, तो बारह है तो बारह से गुना करेंगे छः में, और फिर हाइड्रोजन बारह है तो बारह लेंगे, यानी जितना रहेगा सी सिक्स एच बाईस ओ ग्यारह, ये फार्मूला होता है चीनी का। तो इसको हम पुट करेंगे और यहाँ पर से सभी को जोड़ के मोलर द्रव्यमान निकालेंगे। और ऊपर में बोला था कि विलय की मोल संख्या, तो ऊपर लिखेंगे विलय की मोल संख्या जितना आएगा, मोल संख्या मान लीजिए एक सौ अठारह आएगा, एक सौ अठारह लिखेंगे। और नीचे क्या था, नीचे हो जाएगा हमारा विलायक की मात्रा केजी में, विलायक की मात्रा कितना था दो सौ ग्राम, तो हम दो सौ लिखेंगे और इसको केजी में बदल देंगे। तो जब हम केजी में बदलेंगे तो जब हम इसका सोल्यूशन करेंगे केजी में बदल कर उसी फार्मूला से, तो हमारा आंसर आ जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा जीरो पॉइंट पाँच। तो इसको आपको सोल्यूशन कर लेना है, और अगर आपने पढ़ा होगा कहीं कोचिंग में तो आपको तो सारा टॉपिक पर सोल्यूशन कराया ही गया होगा, तो आपको वहाँ से भी देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seven number, seven number question, निम्नलिखित में से किसका हिमांक अवनमन अधिकतम होता है? ये क्या है हिमांक अवनमन? ये हमारा अनुसंख्य गुणधर्म है, जिसको हम कहते हैं, यह तीसरा अनुसंख्य गुणधर्म होता है जिसको हम कहते हैं हिमांक अवनमन। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका हिमांक अवनमन अधिकतम होता है? फर्स्ट में के टू एस ओ फोर, सेकेंड में N A C L, third में यूरिया और फोर्थ में ग्लूकोज। ये चारों में से कौन है जिसका जो हिमांक अवनमन होता है वो सबसे अधिक होता है? तो हमारा हो जाएगा के टू एस ओ फोर। क्या होता है? के टू एस ओ फोर जो है जिसका हिमांक अवनमन सबसे अधिक होता है इन, इन चारों में से एन ए सी एल का और यूरिया का और ग्लूकोज के अपेक्षा सबसे अधिक किसमें होता है हिमांक अवनमन? के टू एस ओ फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आठ नंबर, आठ नंबर क्वेश्चन है कि जल एवं एसिटिक अम्ल के एक मिश्रण में नाइन पॉइंट जीरो ग्राम जल एवं एक सौ बीस ग्राम एसिटिक अम्ल है, इस विलयन में जल की मोल प्रभाज निकालें। ये भी हमारा फॉर्मूला है मोल प्रभाज। तो इसमें क्या होता है कि जल को हम विलय मानेंगे जिसको नाइन पॉइंट जीरो है और एसिटिक एसिड को हम विलायक मानेंगे। इसमें भी हम एसिटिक एसिड को एक्स ए मानकर इसका भी मोल संख्या निकालेंगे, जल को हम एक्स बी मानकर इसका भी मोल संख्या निकालेंगे और फिर मोल प्रभाज का फॉर्मूला बैठाएंगे और वहाँ पर क्या करेंगे इसका आंसर निकालेंगे। तो जब इसको सोल्यूशन करेंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर बी आएगा, जीरो पॉइंट टू आएगा। तो इसमें क्या होता है कि इसमें फर्स्ट में जल का निकालते हैं मोल संख्या, सेकेंड में एसिटिक एसिड का निकालते हैं और फिर मोल प्रभाज ये जिसको हम मोल अंश कहते हैं या जिसको हम भिन्न कहते हैं, इसका जब इस पर फॉर्मूला पर पुट करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो हमारा आएगा जीरो पॉइंट टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। नाइन नंबर क्वेश्चन है मोललता को व्यक्त किया जाता है, यानी कि मोललता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर ए में है ग्राम पर लीटर, सेकेंड में है मोल पर लीटर, थर्ड में है मोल पर किलोग्राम और डी में इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर मोललता है तो मोललता को क्या जाता है हमको इसका हो जाएगा नौ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मोल पर केजी में। फार्मूला क्या होता है मोललता का? विलय की मोल संख्या बटे विलायक का द्रव्यमान केजी में। तो विलय की मोल संख्या होता है तो उसको हम मोल में लिखेंगे और बटे में क्या है केजी में पूछा है तो क्या हो जाएगा केजी। तो इसका ऐसा मात्रा क्या हो जाएगा मोल पर केजी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, प्रथम कोटि प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का इकाई पूछा है क्या होता है। तो ये हमारा chemistry का chemistry का सेट वन का फर्स्ट क्वेश्चन था कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक क्या होता है। तो ये हमारा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस में। तो क्वेश्चन नंबर दस का हो जाएगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर दस का हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सेकेंड इनवर्स, यानी कि जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है उसका ऐसा मात्रक होता है सेकेंड इनवर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, यहाँ पर आंसर दिया हुआ भी था। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, एन ए सी एल का जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन का परासरण दाब ग्लूकोज के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय घोल के परासरण दाब के कितना गुना है। यानी कह रहा है कि जो एन ए सी एल का जीरो पॉइंट वन मोल है जलीय विलयन का परासरण दाब ग्लूकोज के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन के परासरण दाब का कितना गुना है। यानी कह रहा है जो एन ए सी एल है ना, एन ए सी एल इसका भी जो जलीय विलयन में मोल है वो उतना समान है, और ग्लूकोज यानी कि ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या होता है C six H twelve O six, इसका ये दोनों का अगर परासरण दाब इसमें से जो एन ए सी एल है, एन ए सी एल कितना गुना अधिक है, एन ए सी एल कितना गुना अधिक है प्रति ग्लूकोज का, यही पूछ रहा है कि जो एन ए सी एल का जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन का परासरण दाब ग्लूकोज के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय घोल के परासरण दाब का कितना गुना, यानी कि ग्लूकोज से कितना गुना अधिक है एन ए सी एल का जलीय विलयन, अधिक है कि बराबर है उसको देखना है। तो ऑप्शन नंबर ए में आधा है, बी में है दुगना, सी में है, बी में है बराबर होता है, सी में है दुगना, इनमें से कोई नहीं डी में, यानी कि इनमें से चार ऑप्शन दिया हुआ इनमें से कौन होता है। तो इसका हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का right answer option number C, यानी कि दुगना। दुगना कहने का मतलब जो ग्लूकोज का अगर जीरो पॉइंट वन मोल है तो इसमें अगर दुगना हो जाएगा टू गुने जीरो पॉइंट वन मोल, यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा राइट आंसर। बारह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्न में कौन आयन जलीय घोल में सबसे अधिक स्थायी है। चार आयन है, इनमें से कौन है जो सबसे अधिक अस्थायी है। ऑप्शन में है मैंगनीज टू प्लस, बी में है क्रोमियम थ्री प्लस, सी में है टाइटेनियम थ्री प्लस और डी में है वेनोडियम थ्री प्लस।
यहाँ टू प्लस थ्री प्लस और थ्री प्लस थ्री प्लस क्या है इसको बताया था। तो जब भी एम एन यानी मैंगनीज का परमाणु संख्या से अगर दो इलेक्ट्रॉन को हम निकाल ले रहे हैं ना, यानी कि दो इलेक्ट्रॉन को हम बाहर निकाल दे रहे हैं, तो हम क्या करते हैं उसके ऊपर प्लस टू आवेश दे देते हैं। क्रोमियम में से तीन इलेक्ट्रॉन निकाल लिया गया है, टाइटेनियम में से तीन इलेक्ट्रॉन निकाल लिया गया और वेनेडियम में से भी तीन इलेक्ट्रॉन निकाल लिया गया है, तब इस पर तीन आयन आ गए हैं। तो ये क्वेश्चन करा कि इनमें से कौन आयन जलीय घोल में सबसे अधिक अस्थायी होता है, यानी कि जलीय घोल में सबसे अधिक अस्थायी इनमें से कौन है, तो हमारा हो जाएगा क्रोमियम थ्री प्लस, यानी कि सी आर थ्री प्लस जो है वो सबसे अधिक अस्थायी होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B. Next question है तेरह नंबर क्वेश्चन है कि जलीय विलयन में किस क्षारीय धातु का सबसे अधिक अवकारक शक्ति होता है, यानी कि इनमें से कौन है धातु है जिसका अवकारक शक्ति क्षारीय धातु है, इनमें से किसका अवकारक शक्ति सबसे अधिक होता है। ऑप्शन नंबर ए में है एल आई लिथियम, बी में है पोटेशियम, सी में है सी एस और डी में एन ए सोडियम। तो इसमें से कौन जो है ना जिसका सबसे अधिक क्या होता है अवकारक शक्ति होता है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का हो जाएगा हमारे पास right answer option number A lithium है ना, जिसका अवकारक शक्ति सबसे अधिक होता है, कैसे धातु में, क्षारीय धातु में। तो ये आपको याद करना है, क्षारीय धातु में सबसे अधिक अवकारक शक्ति किसका होता है, लिथियम का। इसका एक क्रम भी होता है, यहाँ से लिथियम, पोटेशियम, वेनेडियम, ये सारा इसका होता है क्रम, आपको याद करना होता है वो भी। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, सांद्रण इकाई जो तापक्रम से स्वतंत्र है, यानी कौन ऐसा इकाई है जो क्या है तापक्रम ताप पर निर्भर नहीं करता है। हाँ, एक और क्वेश्चन होता है ना कि जो भी मा सांद्रणता मापने की इकाई होती है, मोललता, मोलरता, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, ये सारा होता है ना, ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है ताप निर्भरता और एक होता है ताप अनिर्भरता। तो कुछ ऐसे भी होते हैं इकाई जैसे मोललता, मोलरता, इनमें से कोई कुछ ऐसे भी होते हैं जो ताप पर निर्भर करते हैं, अगर उनमें ताप को बढ़ाया घटाया जाता है तो उस पर कोई प्रभाव पड़ता है। और कुछ ऐसे भी होते हैं सांद्रण इकाई जो कि ताप को, ताप पर कोई असर उन पर नहीं पड़ता है, ताप बढ़े या घटे उन पर, उनके जो आंसर है उन पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये कह रहा है कि जो सांद्रण इकाई है ना, जो जो ताप से स्वतंत्र यानी कि ताप पर निर्भर नहीं करता है। ताप से स्वतंत्र करने का मतलब क्या है, ताप से, ताप पर कोई निर्भर नहीं करता है। ऑप्शन नंबर ए में है मोलरता, बी में है सामान्यता, सी में है मोललता और डी में है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। इनमें से कौन है जो ताप से स्वतंत्र है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का हो जाएगा राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो मोललता है ना, जिसको मोलालिटी कहते हैं, इंग्लिश में मोलालिटी कहते हैं, ये जो हमारा ताप से क्या है स्वतंत्र है। लेकिन जो मोलरता है, सामान्यता है और द्रव्यमान आयतन प्रतिशत है, ये तीनों ताप पर जो कहते हैं ताप के अनुक्रम पर निर्भर करते हैं, ताप पर निर्भर रहते हैं। ताप घटने बढ़ने से इनका जो है इन पर प्रभाव पड़ता है। चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर।
पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पैंतीस डिग्री सेल्सियस पर one point eight four gram पर सीसी एवं अंठानवे परसेंट शुद्धता वाले H two S O four घोल की मोलरता क्या होगी। मोलरता यानी कि लीटरता होती है, तो यहाँ भी हम फॉर्मूला लगाएंगे, इसको हम विलेय मान लेंगे, जो क्या है जो कम इसको हम विलेय मान लेंगे, और यहाँ पर जो विलायक के रूप में कुछ नहीं दिया हुआ है तो तब हम क्या करते हैं सौ ग्राम मानते हैं। मान लीजिए सौ ग्राम कोई भी विलयन है, उसमें वन पॉइंट एट ग्राम विलेय है और बाकी को क्या मान लेते हैं हम विलायक मान लेते हैं। और यहाँ पर विलेय के रूप में क्या है H two S O four है, तो विलेय की मोल संख्या निकालेंगे। मोलरता का फॉर्मूला क्या होता है, विलेय की मोल संख्या बटे क्या होता है विलयन का आयतन। विलयन का आयतन निकाल लेंगे और जो भी हमारा फार्मूला उस फार्मूला पर पुट करेंगे तो जो हमारा आंसर आएगा वही हमारा हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो आप इसको फार्मूला से आपको सोल्व कर लेना है। जब आप सोल्व करोगे तो इसका हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा, अठारह पॉइंट चार मोल आएगा इसका आंसर। तो आप इसको फार्मूला पर पुट करके सोल्व कर लेना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन क्या करा है इसको देखते हैं। अनुसंख्य गुणधर्म विधि से प्रोटीन तथा बहुलक का अनुभार ज्ञात करने का सर्वोत्तम विधि कौन है। कह रहा है कि अनुसंख्य गुणधर्म, अनुसंख्य गुणधर्म कितने होते हैं, चार होते हैं। फर्स्ट में होता है वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन, सेकंड में होता है हिमांक का अवनमन, थर्ड में होता है क्वथनांक का उन्नयन और एक होता है परासरण एवं प्रसारणी दाब। ये चारों में से कौन है ना जो गुणधर्म जो प्रोटीन तथा बहुलक का अनुभार ज्ञात करने में सबसे अच्छा है, यानी कि सर्वाधिक सर्वाधिक सर्वोत्तम विधि है और सबसे अच्छा उसी से ज्ञात होता है। तो इनमें से कौन है, तो क्वेश्चन नंबर सोलह का हो जाएगा राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए, जो परासरण दाब है वही क्या करता है सबसे अच्छा और सबसे करेक्ट निकालता है, प्रोटीन एवं बहुलक का अनुभार सबसे शुद्ध निकालता है और सर्वोत्तम। तो सबसे अच्छा कौन हो जाएगा हमारा परासरण एवं प्रसरणी दाब। ये तीनों भी निकालते हैं, वाष्प दाब का अपेक्षित नमन, हिमांक का अवनमन और क्वथनांक कोणीयन, ये भी निकालते हैं, पर उतना करेक्ट नहीं निकाल पाते हैं जितना करेक्ट क्या निकालता है एक परासरणी दाब निकालता है। तो ये आपको याद कर लेना है क्वेश्चन को। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, सत्तर परसेंट सांद्र एन एच थ्री का ढाई सौ मिली टू पॉइंट टू मोल विलयन बनाने के लिए कितने सांद्र N H H N O three की आवश्यकता होगी। अब यहाँ कह रहा है कि सत्तर परसेंट क्या है सांद्र एच एन ओ थ्री है, एच एन ओ थ्री है। अब कह रहा है कि ढाई सौ मिली जी यानी कि ढाई सौ मिली टू पॉइंट जीरो मोल विलयन बनाने के लिए, ढाई सौ मिली से टू पॉइंट जीरो मोल विलयन बनाने के लिए कितने सांद्र एच एन ओ थ्री की आवश्यकता होगी। तो इसका जगह राइट आंसर हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। कि कितना होगा आवश्यकता, पैंतालीस पॉइंट यानी पैंतालीस ग्राम की आवश्यकता होगी।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अठारह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ का 0.1 एम घोल का यानी कि 0.1 मोल घोल का परासरण दाब शनि अधिक होगा, यानी कि थोड़ा अधिक होगा। ऑप्शन नंबर ए में ग्लूकोज का, बी में है यूरिया का, सी में है सी ए सी एल टू का और डी में है के सी एल का। तो इसका हो जाएगा हमारा right answer option number B हो जाएगा सी ए सी एल टू, यानी कि कैल्शियम क्लोराइड का। तो इसका हो जाएगा कैल्शियम क्लोराइड का सबसे अधिक क्या हो जाएगा इसमें घोल का परासरण दाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर क्वेश्चन, जल के लिए के एफ का मान, के एफ क्या एक नियतांक है, तो इसको आप याद रखना है, के एफ का मान minus one point eight six centi यानी सी एम है। यदि five gram N A two S O four को पैंतालीस ग्राम एच टू ओ में घुलाने से उसका हिमांक माइनस में three point eight two degree Celsius से परिवर्तित हो जाता है, तो N A two S O four के लिए वाट हॉफ गुणांक का मान ज्ञात करें। तो ये जब आप चैप्टर पढ़ोगे ना हिमांक का अवनमन, तो उसी में एक टॉपिक है वाट हॉफ गुणांक, वहाँ पर एक फार्मूला होता है, जब आप उस फार्मूला पर पुट करोगे इसको तो ये न्यूमेरिकल जब आप फार्मूला से सोल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा हमारे पास, जब इसको सोल्व करोगे तो वो हमारा आंसर आएगा टू पॉइंट जीरो फाइव। तो आप जब आप जाकर देखोगे अपने फेयर कॉपी में तो वहाँ पर आपको आएगा, यह आ जाएगा के एफ है, के एफ नियतांक किस में होता है, तो वो हमारा होता है हिमांक के अवनमन में। तो जब आप हिमांक के टॉपिक को पढ़ोगे, अनुसरण गुणधर्म का चौथा टॉपिक हिमांक का अवनमन, तो उसमें हमारा एक टॉपिक आएगा वाट हॉफ गुणांक, वहीं से इस फॉर्मूला से सोल्व होता है ये क्वेश्चन, तो आप जाकर वहाँ से उसको सोल्व कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, के आई के यानी पोटेशियम आयोडाइड के वन मोल जलीय घोल में कौन सा परिवर्तन किया जाए कि उसका वाष्प दाब उन्नयन हो जाए, यानी कि वाष्प दाब बढ़ जाए। तो ए में एन ए सी एल मिला लिया, मिला दिया जाए पोटेशियम आयोडाइड में, सेकेंड में है N A two S O four मिला दिया जाए, सी में है one, one mole potassium iodide और इसमें जोड़ दिया जाए, और डी है उसमें जल मिला दिया जाए। इनमें से कौन मिलाएंगे तो उसका जो वाष्प दाब है वो क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, उसमें जल मिला देंगे। क्या करेंगे, उसमें जल मिला देंगे। तो जब भी कोई भी, कोई भी विलयन में अगर हम अशुद्धि के रूप में मिलाते हैं कुछ भी, तो उसका क्या होता है, उसका वाष्प दाब हमेशा बढ़ जाता है। तो उसमें मिला दिया हम अशुद्धि के रूप में जल और मिला मिश्रित कर दिए तो क्या हो जाएगा, उसका दाब बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, कह रहा है कि sixty eight point five gram sucrose जिसका अनुभार यहाँ पर दिया हुआ है तीन सौ बयालीस ग्राम पर मोल को हज़ार ग्राम जल में घोल बनाने से विलयन का हिमांक, हिमांक क्या होगा? हिमांक जिसकी हिमांक क्या क्या हो जाएगा हमारे हिमांक का अवनमन, और हिमांक के अवनमन में के एफ क्या एक नियतांक है, वहाँ पर इसका मान दिया हुआ है। तो जब हिमांक के अवनमन का मैं फार्मूला बना बताता हूँ आपको, हिमांक के अवनमन का फार्मूला होता है डेल्टा टी एफ बराबर होता है के एफ गुने डब्लू टू बटे होता है एम टू गुने डब्लू वन। जब इस फार्मूला पर पुट करोगे ये सारे को, जब इस पर फार्मूला पर पुट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर आ जाएगा माइनस में zero point three seven two degree Celsius. तो आप इस फार्मूला से पुट करना और इसको आप सोल्यूशन करके देखना तो आपका इतना आंसर आ जाएगा। जब आपको इतना आंसर आ जाएगा तो समझना इतना भी आ सकता है और इसके थोड़ा सा आसपास भी आ सकता है, तो आपको सही आंसर मान लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर क्वेश्चन है कि सोलह पॉइंट जीरो टू गुने दस के पावर बीस अणु यूरिया यदि बीस अणु यूरिया यदि सौ मिलीलीटर जलीय घोल में उपस्थित है तो उस विलयन की सांद्रता क्या होगी। फिर से बोला है विलयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए, तुमने बताया था आपको विलयन की सांद्रता का फॉर्मूला, जब उससे इसको सोल्व करोगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा zero point zero one mole आएगा। तो आप उसको सोल्व करना विलयन की सांद्रता का फॉर्मूला पुट करके, तो आपका आंसर आ जाएगा zero point zero one mole. तो समझना है कि आपको क्या है आंसर सही है। तेईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होते हैं क्या कहलाते हैं। कह रहे हैं कि वैसा विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होते हैं वो क्या कहलाते हैं। ऑप्शन ए में है समाकृतिक, बी में है समा समावयवी, सी में है अतिपरासारी और डी में है समपरसारी। यानी इनमें से कौन है जो जिसमें क्या होता है परासरण दाब अगर समान है तो समान विलयन के परासरण दाब समान ताप पर समान रहते हैं, इनमें से कौन है। तो इसका आ जाएगा हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। अगर ऐसा किसी के अंदर गुण होता है तो क्या होता है समपरासरी विलयन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस नंबर। चौबीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि B A C L two और एन ए सी एल और C six H twelve O six यानी कि ग्लूकोज के सम मोलर विलयन के परासरण दाब क्रम में होंगे। अगर ये तीनों के हम परासरण दाब निकालेंगे तो सबसे अधिक कौन होगा और सबसे कम कौन होगा। तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो जब हम इन तीनों को निकालेंगे ना मोलर परासरण दाब मोलर विलयन में परासरण दाब निकालेंगे तो इनका क्रम हो जाएगा हमारा, तो वो हमारा क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सबसे अधिक रहेगा B S C L two, उससे छोटा रहेगा एन ए सी एल और सबसे छोटा क्या रहेगा ग्लूकोज रहेगा C six H twelve O six. तो ये हमको याद कर लेना है, या आप तीनों को आपको परासरण दाब निकाल कर देखना विलयन मोलर द्रव्यमान में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें विलयन का अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है, यानी कि इनमें से कौन है जो विलयन का अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है। ये क्वेश्चन फर्स्ट में भी था, सिर्फ एक ऑप्शन अलग था, यहाँ पर सी ऑप्शन उसमें सही था और यहाँ पर आपको याद करना है चार होते हैं अनुसंख्य गुणधर्म। फर्स्ट होता है परासरण दाब, सेकंड होता है वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन, हिमांक का अवनमन और एक होता है क्वथनांक का उन्नयन। तो इसमें से क्वथनांक के उन्नयन की जगह पर क्या है, कोई दूसरा चीज़ है, और दूसरा चीज़ क्या है हमारे पास, पृष्ठ तनाव। तो हमारे पास अनुसंग गुणधर्म में पृष्ठ तनाव का कोई रोल नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाएगा इसमें राइट आंसर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन करा है कि यूरिया का 0.6 प्रतिशत जलीय विलयन किसके समप्रसारी होगा, यानी कि अगर हम यूरिया में 0.6 जलीय विलयन उसमें मिलाएंगे तो किसके समान हो जाएगा, 0.1 मोल ग्लूकोज के समान हो जाएगा, 0.1 मोल पोटेशियम क्लोराइड के समान हो जाएगा, 0.1 प्रतिशत सोडियम क्लोराइड और 0.6 प्रतिशत ग्लूकोज। तो इसका हो जाएगा राइट आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 0.1 मोल ग्लूकोज के बराबर हो जाएगा। चलते फ्रेंड्स नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर, 27 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित जल, निम्नलिखित यहाँ पर निम्नलिखित लिखा हुआ है, तो निम्नलिखित जलीय विलयनों में उच्च क्वथनांक का विलयन है, कौन है जो उच्च क्वथनांक का विलयन है? ऑप्शन नंबर ए में है zero point zero zero one mole N A C L, B में है zero point zero zero one mole urea, C में है zero point zero zero one mole M G and magnesium chloride और मैग्नीशियम डाइक्लोराइड, और डी में है zero point zero zero one mole glucose. इनमें से कौन है जिनमें क्या आता है अधिकतम क्वथनांक विलयन होता है? तो इसका हो जाएगा राइट आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, zero point zero zero one mole M G C L two. Next question है अट्ठाईस नंबर, मोडियम क्लोराइड के zero point two zero mole जलीय विलयन के लिए क्वथनांक का मान निम्न हो सकता है। जल के लिए के बी का मान दिया हुआ है zero, zero point five zero के मोलल पर इन्वर्स। अब बोला है क्वथनांक का मान, यानी कि क्वथनांक का उन्नयन। अब क्वथनांक के उन्नयन से आप फॉर्मूला लगा देना, तो क्वथनांक का उन्नयन का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है डेल्टा टी बी बराबर के बी गुने डब्लू टू, के बी गुने डब्लू टू बटे में क्या होता है, यहाँ होता है एम टू बटे एम टू गुने डब्लू वन। अब यहाँ पर के बी नियतांक है, के बी का मान पहले से ही दिया होता है आपको, ज-, जहाँ भी फॉर्मूला होता है ना उसमें नियतांक होता है, तो उसका मान पहले से इक्वेशन में दे दिया जाता है। तो यहाँ पर नियतांक है जल के लिए, तो इसमें यहाँ पर मान इसका दिया हुआ है। जब आप इस फॉर्मूला पर एम टू डब्लू वन और डब्लू टू का मान को पुट करोगे, एम टू डब्लू वन और डब्लू टू का मान, तो जो आंसर आएगा वो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा सौ पॉइंट टू डिग्री सेल्सियस।
वो क्या हो जाएगा हमारे पास, क्वथनांक, क्वथनांक का उन्नयन होगा जो 100 डिग्री सेल्सियस उन्नयन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 नंबर, टेट्राहेड्रल आकृति के लिए त्रिज्या अनुपात है। ऑप्शन नंबर ए में 0 से 0.155, बी में है 0.225 से 0.414 तक, सी में है 0.155 से 0.255 तक और डी में 0.414 से 0.732 तक। तो क्वेश्चन नंबर 29 का हो जाएगा हमारा right answer option number B हो जाएगा, 0.225 से 0.414 तक टेट्राहेड्रल आकृति के लिए त्रिज्या का अनुपात होता है। यानी कि जो टेट्राहेड्रल आकृति होता है उसका त्रिज्या का अनुपात 0.225 से 04.14 तक ही रहेगा 0 पॉइंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 30 नंबर, 30 नंबर क्वेश्चन है विलयन में विलेय की मोललता किस यूनिट में व्यक्त होती है। जो विलयन में विलेय की मोललता होती है वो किस यूनिट में व्यक्त करते हैं। तो हम देखते हैं, हमने पिछले क्वेश्चन देखा मोलरता, मोलरता और मोललता में बहुत अंतर होता है। तो यहाँ बोला कि मोललता, तो मोललता का फॉर्मूला होता है विलेय की, विलेय की मोल संख्या बटे क्या होता है मोललता, बटे में होता है विलायक, विलायक का मात्रा, यानी विलायक की मात्रा क्या होता है केजी में, तो क्या हो जाएगा मोल पर केजी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 30 का हो जाएगा राइट आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोल पर केजी, मोल पर केजी विलायक, यानी देखिए यहाँ पर मोल किलोग्राम इनवर्स, यानी कि ऐसे हो जाएगा मोल बटे केजी, जब केजी को पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा मोल केजी का इनवर्स, उसी को यहाँ पर मोल केजी को हिंदी में लिख दिया मोल किलोग्राम इनवर्स विलायक, विलायक यानी कि इसका हमने पूछा था ही था विलायक का, तो ये हमारा हो जाएगा option number C answer. Next question option number D है, सॉरी क्वेश्चन नंबर डी है 34 है, 31 है, सिल्वर क्लोराइड की सोडियम क्लोराइड विलयन में विलेयता समान ताप पर उसकी जल में विलेयता से कम होती है, इसका क्या कारण है। करें कि सिल्वर क्लोराइड को अगर हम सोडियम क्लोराइड के विलयन में विलेयता समान ताप पर उसकी जल में विलेयता से कम होती है, इसका क्या कारण है। अगर हम सोडियम क्लोराइड को जल में विलय कराएँ और अगर हम उसी सोडियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड के विलयन में सोडियम क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड के विलयन में ही समानता पर विलय कराएँ तो क्या होता है ना कि जल की विलेयता से कम होती है, इसका क्या कारण है। तो जल अति अल्प आयनित होता है। बी में है सम आयन प्रभाव के कारण, सी में है सोडियम क्लोराइड पूर्ण आयनिक हो जाते हैं, डी में है सोडियम क्लोराइड सिल्वर क्लोराइड से अभिक्रिया नहीं करता है। तो इसमें से हो जाएगा राइट आंसर हमारा क्वेश्चन नंबर 31 का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। किसके कारण ऐसा होता है, वो होता है सम आयन प्रभाव के कारण। अगर समान को अगर मान लीजिए ये भी चीनी का घोल है, ये भी चीनी का घोल है, तो दोनों को आपस को घोलेंगे तो कुछ तो समान आयन प्रभाव होगा, क्योंकि दोनों के दोनों के क्या है समान है, दोनों के दोनों में समान अणु जुड़े हुए हैं। 32 नंबर क्वेश्चन है कि सीसीपी संरचना तथा बीसीसी संरचना से मुक्त या अनाध्यासित दिक, दिक स्थान फ्री स्पेस प्रतिशत क्रमशः होता है। सीसीपी मतलब होता है जो बाहरी पृष्ठ होता है पृष्ठ फलक केंद्रित संरचना, और बीसीसी मतलब होता है बॉडी सेंटर्ड संरचना। ये दोनों में अगर हम दिक स्थान यानी कि मतलब फ्री स्पेस यानी कि जो रिक्त स्थान हो जाता है उस क्रिस्टल के अंदर, उसमें कितना प्रतिशत होता है। फर्स्ट में तीस से छब्बीस परसेंट, सेकेंड में है छब्बीस से बत्तीस परसेंट, थर्ड में है बत्तीस से अड़तालीस परसेंट, डी में है अड़तालीस से छब्बीस परसेंट। तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस का हो जाएगा हमारा right answer option number B हो जाएगा। कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। इसमें जो होता है फ्री स्पेस जिसको हम दिक स्थान या दोष कहते हैं, स्पेस दोष, वो कितना होता है? छब्बीस से बत्तीस परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में किसकी गणना के लिए उपयुक्त है, यानी कि जो हमारा उपयुक्त होता है। ऑप्शन नंबर ए में है आवाज, ऑप्शन नंबर ए में है क्वथनांक, बी में है हिमांक, सी में है तापक्रम में अंतर और डी में है परम तापमान। तो ये हमारा हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का हो जाएगा option number C right answer, तापक्रम में के अंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि क्वथनांक स्थिरांक किसी विलयन के क्वथनांक के बराबर होता है जब तनु विलयन की मोलर सांद्रता कितनी होगी जब क्वथनांक स्थिरांक और क्वथनांक के जो होता है विलयन के क्वथनांक दोनों आपस में समान हो जाएंगे, उस वक्त तनु विलयन की मोलर सांद्रता कितनी होगी। ऑप्शन नंबर ए में है इकाई होगी, बी में है शून्य होगी, सी में है इकाई से ज़्यादा होगी, डी में है इनमें से कोई नहीं होगी। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस का हो जाएगा हमारा right answer option number A हो जाएगा, यानी कि इकाई अगर होगी ना उस वक्त क्वथनांक स्थिरांक और किसी विलयन के क्वथनांक, किसी विलयन के क्वथनांक क्या होंगे आपस में तनु विलयन मोलरता सांद्रता के बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतीस नंबर, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक कौन है? ऑप्शन नंबर ए में है एंथ्रासाइट कोक, बी में है हीरा, सी में है ग्रेफाइट और डी में है चारकोल। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का कौन होगा राइट आंसर? आप लोग अपने भी बता सकते हो, ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वो हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ग्रेफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीस नंबर, परासरण दाब ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि कौन है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से कौन विधि है जिससे हम परासरण दाब सबसे अच्छे से निकाल सकते हैं? तो इसका हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। विधि द्वारा हम इस विधि द्वारा हम क्या कर सकते हैं, परासरण दाब अच्छे से ज्ञात कर सकते हैं सबसे अच्छे तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन नपन और नपन किसी से अवाष्पशील, यानी कि क्वेश्चन करा ना कि जो राउल्ट के नियम के अनुसार होता है वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन वह किसी अवाष्पशील ऑप्शन नंबर है विलायक के मोल प्रभाज के बराबर होता है, बी में है विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है, सी में है विलायक के प्रतिशत के बराबर होता है और डी में है विलेय के मोल प्रतिशत के बराबर होता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का हो जाएगा राइट आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा कि राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन किसी से अवाष्पशील विलेय की मोल प्रभाज के बराबर होता है। राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा, ये आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर में कि किसी तनु विलयन के अपेक्षिक वाष्प घनत्व अवनमन जीरो पॉइंट टू है तो उस विलयन का मोल प्रभाज कितना होगा। मैंने फिर से बताया कि मोल प्रभाज निकालने के लिए एक्स से निकालते हैं, फिर एक्स भी निकालते हैं और फिर दोनों को मोल अंश निकालते हैं, उसके बाद क्या करते हैं मोल प्रभाज फॉर्मूला का पुट करते हैं। जब इसको पुट करेंगे और तीनों का सोल्यूशन करेंगे आपस में तो जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू आ जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए बी सी तथा डी के सम मोलर जलीय विलयन के क्वथनांक का क्रम सी से बड़ा है बी, बी से बड़ा है ए। तो यहाँ पर क्वेश्चन करा ना कि जो ए बी सी है तथा डी है ये सम मोलर जलीय विलयन के क्वथनांक का क्रम सी से बड़ा बी है और बी से बड़ा ए है और उसमें और को जोड़ना है तो डी से बड़ा सी है, सी से बड़ा बी है और बी से बड़ा ए है। यहाँ पर जो है ना वो डी का स्थान को बताना है, तो डी का स्थान कहाँ होगा, इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर हो जाएगा उनचालीस का राइट आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। डी से बड़ा है बी और ए से भी बड़ा है बी और ए से बड़ा है सी, यानी कि यहाँ पर इसका हो जाएगा right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर पर चलते हैं, किसी विलयन के मोल प्रति लीटर में सांद्रता क्या होगी यदि 300 केल्विन पर उस विलयन का परासरण दाब 0.0821 वायुमंडल है। आर का मान दिया हुआ है हमारे पास 0.082। अब यहाँ पर बोला कि विलयन की परासरण दाब, तो परासरण दाब के लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है और परासरण और प्रसरणी दाब का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, वो होता है पाई बराबर एन टू गुने आर टी, आर टी बटे क्या होता है हमारे पास भी होता है। तो अब इस फॉर्मूला से पुट करोगे तो जो भी आंसर आएगा वो हमारा आ जाएगा, कितना आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर चालीस का हो जाएगा। तो यहाँ पर जब इस फॉर्मूला पर पुट करोगे तो आंसर आएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर सी आएगा जीरो पॉइंट थ्री गुने दस के पावर माइनस टू।
तो इसको आपको सोल्व करना है परासरण दाब के फॉर्मूला से पाई बराबर होता है एन टू एन टू बटे R T N two into R T बटे भी। ये फॉर्मूला पर जब आप पुट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यालीस नंबर, परासरण दाब की इकाई क्या है? ऑप्शन नंबर में मेव, बी में कैलोरी, सी में है सेंटीमीटर प्रति सेकेंड, डी में है एटीएम। परासरण दाब की इकाई क्या है? तो वो हमारा जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एटीएम। दाब की इकाई क्या होता है? एटीएम में, और दाब को किसमें मापा जाता है? एटीएम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस नंबर, अंडा से अंडा के सबसे बाहरी कड़ा सेल को तनु एचसीएल से हटाकर एनएसीएल तनु विलयन में डालने से अंडा फूल जाता है, अंडा सिकुड़ जाता है, अंडा के आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता है, और डी में अंडा पहले सिकुड़ता है फिर फूलता है। इनमें से क्या होगा? अगर हम अंडा को, अंडा के बाहरी सेल है ना, जो होता है वाइट कलर का होता है और हार्ड होता है, तो उसको हम क्या करेंगे ना, तनु एचसीएल से, तनु एचसीएल में पहले डाल देंगे और उससे निकाल कर हम तुरंत डालेंगे एनएसीएल यानी कि नमक के घोल में, तो क्या होगा? चार ऑप्शन दिया हुआ, इनमें से कौन सी क्रिया उसके अंदर उत्पन्न होगी? तो क्या हो जाएगा हमारे पास? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंडा का जो छिलका होगा क्या हो जाएगा, वो ऐसे सिकुड़ जाएगा आपस में, जो ऐसे फूला हुआ होगा ना वो क्या हो जाएगा, ऐसे आपस में सिकुड़ जाएगा। बयालीस तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि चीनी, जिसका फॉर्मूला था सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह के बारह परसेंट जलीय विलयन का सत्रह डिग्री सेल्सियस पर परासरण दाब। फिर से बोला है परासरण दाब कितना होगा, तो वही मैंने आपको बताया था, आपको अभी तुरंत फॉर्मूला बताया कि डेल, डे, डे, पाई बराबर निकालना है एन टू बटे इस फॉर्मूला से निकालोगे आप तो जो भी आंसर आएगा वो हमारा आ जाएगा परासरण दाब। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का मैं आंसर बताता हूँ, इसका हो जाएगा right answer option number C. जब आप सोल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा eight point eight, eight point three five A T M. Next question चौवालीस number, sodium chloride N A C L के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन हिमांक निम्न में से कौन होगा? जल के लिए के एफ बराबर दिया हुआ है, यहाँ पर भी दिया हुआ है। यहाँ बोला हिमांक का अवनमन, हिमांक के अवनमन के लिए मैंने अभी तुरंत आपको फॉर्मूला बताया कि डेल्टा टी बी बराबर होता है के बी गुने डब्ल्यू टू बटे होता है एम टू बटे डब्ल्यू वन। जब इस फॉर्मूला से पुट करोगे तो जो हमारा आंसर आएगा निकल कर वो हमारा जाएगा माइनस के zero point three seven two degree Celsius. तो आप इस फॉर्मूला पर आपको पुट करना है, आपको न्यूमेरिकल खुद से सोल्व करना है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि अनुचुंबकीय यौगिक में इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर ए में है साझा किए हुए इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, युग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, इनमें से कोई नहीं होते हैं। यानी कि अनुचुंबकीय यौगिक में कैसे इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यह हमारा हो जाएगा राइट आंसर, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जो अनुचुंबकीय होते हैं उनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या होते हैं? अयुग्मित होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस number, zero point one mole, zero point one M B A N O N O विलयन के लिए वाट हॉफ गुणांक टू पॉइंट सेवन फोर है, वियोजन की मात्रा होगी। वाट हॉफ गुणांक यानी कि हिमांक के अवनमन में निकालना है, तो जब इसी में आप हिमांक का अवनमन का जब फॉर्मूला पुट करोगे तो जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा आ जाएगा एक इक्यानवे point three percent. Right answer हो जाएगा इसमें option number A. Next question friends है, यही क्वेश्चन दोबारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 25 डिग्री सेल्सियस पर किस किसमें 0.1 मोल विलयन का परासरण दाब उच्चतम होगा, यानी कि अगर 25 डिग्री सेल्सियस देंगे और 0.1 मोल विलयन का आयतन रखेंगे तो परासरण दाब सबसे अधिक किसमें होगा, सी सी एल थ्री में, सी एस सी एल थ्री में, के सी एल में, ग्लूकोज में और यूरिया में, किसमें होगा परासरण दाब सबसे अधिक? तो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सी एस सी एल थ्री। पिछले क्वेश्चन में था सी ए, पिछले में था सी ए सी एल टू, तो आपको याद करना है सबसे अधिक होता है सी एस सी एल थ्री में और सी एस सी एल टू में। नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्य गुणधर्म है? फर्स्ट में क्वथनांक, सी बी में वाष्प दाब, सी में परासरण दाब और डी में हिमांक। निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्य गुणधर्म है? तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का हो जाएगा सी आंसर, परासरण दाब। यहाँ पर क्वेश्चन में मिस प्रिंट है, अनुसंख्य गुणधर्म में तो क्वथनांक भी है, वाष्प दाब भी है, परासरण दाब भी है, हिमांक भी है, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर पूछता कि निम्नलिखित में से सबसे अच्छा अनुसंख्य गुणधर्म है, तब यहाँ पर हमारे पास आंसर होता है परासरण दाब। अगर ये क्वेश्चन पूछा ना कि अनुसंख्य गुणधर्म है तो हमारा ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, उससे वैसे हमारा ऑप्शन सी आंसर नहीं होगा, क्योंकि गुणधर्म तो तीनों है, क्वथनांक का अवनमन होता है, वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन होता है, प्रसरण प्रसरण दाब होता है, हिमांक का अवनमन होता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिसप्रिंट है, तो आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समपरासरी समपरासरी विलयन में समान होती है, क्या समान होती है? ए में है मोलर सांद्रता, बी में है मोललता, सी में है नॉर्मलता और डी में इनमें से कोई नहीं। समपरासरी विलयन में क्या समान होती है? तो वो हमारा होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मोलर सांद्रता होता है वो आपस में समान होता है। पचास नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कह रहा है क्वेश्चन कि जल के 100 ग्राम में 10 ग्राम विलेय मोलर द्रव्यमान दिया हुआ है, विलेय का वाले विलयन का क्वथनांक का उन्नयन डेल्टा टीबी है, जब जल के मोलर उन्नयन स्थिरांक ज्ञात करें, यानी कि उन्नयन क्वथनांक का उन्नयन स्थिरांक ज्ञात करना है। तो क्वथनांक का उन्नयन का फॉर्मूला हमने आपको बताया था कि डेल्टा टीबी बराबर होता है डेल्टा टी बराबर के वी गुने डब्ल्यू टू गुने एम टू बटे डब्ल्यू वन। यहाँ बोला है कि जल का ज्ञात करें दस होगा, दस टीबी होगा, दस डेल्टा टीबी होगा, डेल्टा टीबी बाई दस होगा। तो पचास नंबर का हो जाएगा हमारे पास right answer option number C हो जाएगा डेल्टा टीबी। बोल रहा है ना कि जल के सौ ग्राम में दस ग्राम विलयन मोलर द्रव्यमान के लिए सौ ग्राम विलयन वाले जल के क्वथनांक उन्नयन डेल्टा टीबी बराबर होता है, तो कितना होगा जल का उन्नयन। अब मान लीजिए यहाँ पर डेल्टा टीबी बराबर हमने निकाला सौ ग्राम के लिए, तो सौ ग्राम का निकालेंगे तो डेल्टा टीबी ही न मान आएगा। अगर हम उसको मान को लिखेंगे तो अंत में डेल्टा टीबी बराबर ही ना लिखेंगे हम कि भाई हमको पास इतना आंसर। दस ग्राम में निकालेंगे तो हम डेल्टा टीबी बराबर ना लिखेंगे, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डेल्टा टीबी हो जाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर पचास तक। तो फ्रेंड्स हमने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा आपको क्वेश्चन नंबर सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर, लेकिन मेरे को लगता है कि वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, इसीलिए इसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल है जो समझाने लायक है और आपको खुद से भी सोल्यूशन करना है। अगर मैं सोल्यूशन नहीं करूँगा ना तो ये क्वेश्चन दस घंटा का हो जाएगा शायद। तो सौ क्वेश्चन है, तो आप मैं आज के वीडियो में क्वेश्चन नंबर पचास तक ही रहने देता हूँ, इसको मैं पार्ट वन कर दूंगा और पार्ट टू में आ जाएगा इक्यावन नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। तो आज के लिए बस इतना। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पर सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करना। और फ्रेंड्स एक बात नोटिस ये है कि आपको यहाँ पर ना चैप्टर टू में आपको न्यूमेरिकल जरूर करना है। न्यूमेरिकल अगर आप नहीं, नहीं करते हो तो आप इसमें कुछ नहीं पढ़े हो, और आपको न्यूमेरिकल पढ़ना है। और अगर आपने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा तो आप बता देना, मैं इसका शॉर्ट वीडियो बता दूंगा क्योंकि ज़्यादा दिन भी नहीं बचा है। तो अगर आप, ऐसा तो है नहीं कि कोई बच्चा आई एस सी में क्लास करता नहीं होगा, तो क्लास आप करते होंगे तो आपने पढ़ा ही होगा विलियन सेकेंड चैप्टर, तो आप पढ़े होंगे तो वहाँ से आप जाकर फेयर कॉपी नोट डाउन करना और वहाँ से फेयर कॉपी से उस टॉपिक को पढ़ना, क्वथनांक का उन्नयन को पढ़ना, मोलरता मोललता नॉर्मलता ये सब पढ़ लेना, और क्या पढ़ना, अनुसंख्य गुणधर्म को पढ़ लेना। बस इतना ही है, इसी पर पूरा इसका क्वेश्चन आधारित है। तो आज के लिए बस इतना ही, हमारा पार्ट वन रहेगा पचास नंबर क्वेश्चन तक। नेक्स्ट वीडियो में आएगा पार्ट टू, तब तक के लिए जय हिंद।